नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम प्यारे दोस्तों, आप सभी लोगों का BS ONLINE STUDY में स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे जूनियर हाई स्कूल एडेड भर्ती परीक्षा के बारे में। तो दोस्तों बता दें, इस भर्ती पर जो है हाई कोर्ट का जो है एक आदेश आया है। तो दोस्तों उसी आदेश को देखने वाले हैं। तो आप लोगों को बता दें दोस्तों कि यह भर्ती जो है हाई कोर्ट के अंतर्गत चल रही है। आगे जो भी लेटेस्ट अपडेट के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें। और दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग बात कर लेते हैं कि हाई कोर्ट का क्या आदेश रहा। तो जैसा कि दोस्तों आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे दिया हुआ है जूनियर हाई स्कूल एडेड अध्यापक भर्ती परीक्षा मामले में सरकार से मांगी जानकारी। तो जानकारी क्या मांगी गई है दोस्तों, क्यों नहीं जांची गई? जैसा कि आप लोग देख सकते हैं दिया हुआ है, क्यों नहीं जांची गई अभ्यर्थियों की O M R sheet high court के आदेशानुसार। इसके नीचे दोस्तों पूरी विस्तृत जानकारी के लिए हम लोग देखते हैं तो दिया हुआ है, इलाहाबाद हाई कोर्ट ने जूनियर हाई स्कूल एडेड भर्ती अध्यापक भर्ती परीक्षा में ऐसे अभ्यर्थियों की ओ एम आर सीट नहीं जांचने और पुनरीक्षित परिणाम जारी करने पर सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी से जानकारी मांगी है, जिन्होंने त्रुटिपूर्ण ओ एम आर सीट पर परीक्षा दी थी। इस मामले को लेकर नीरज कुमार आदित्य सहित सैंतालीस अभ्यर्थी अदालत की शरण में गए हैं। मामले की सुनवाई कर रहे हैं न्यायमूर्ति राजीव जोशी ने सचिव को तीन सप्ताह में जानकारी देने के लिए कहा है कि इस मामले में अभ्यर्थियों की ओर से दाखिल प्रत्यावेदन का क्या निर्णय लिया गया। याचीगण का पक्ष रख रहे अधिवक्ता आशुतोष कुमार तिवारी का कहना है कि UP JUNIOR AIDED HIGH SCHOOL भर्ती परीक्षा 2021 का परिणाम 15 नवंबर 2021 को जारी किया गया, मगर परीक्षा का संशोधित परिणाम आज तक नहीं जारी किया गया। याचीगण ने अपनी ओ एम आर सीट के मूल्यांकन को लेकर भी प्रत्यावेदन दिया था, मगर उस पर भी अब तक कोई निर्णय नहीं लिया गया है। अधिवक्ता का कहना था कि याचीगण को जो ओ एम आर सीट दी गई थी वह त्रुटिपूर्ण थी। इस मामले में कक्ष निरीक्षकों से की ओर से कोई भी सहायता नहीं की गई। त्रुटिपूर्ण सीट पर जानकारी भरने के कारण उनकी ओ एम आर सीट का मूल्यांकन नहीं किया गया। इस संबंध में दिए गए प्रत्यावेदन का भी अब तक निस्तारण नहीं किया गया है। प्रदेश सरकार के अधिवक्ता ने कोर्ट ने इस मामले में जानकारी प्राप्त करने के लिए छह सप्ताह का समय मांगा है। इस पर अदालत ने पूछा है कि अगली सुनवाई पर इस बात की जानकारी दी जाए कि क्या कोई पुनरीक्षित परीक्षा परिणाम जारी किया गया है और याचीगण की ओ एम आर सीट के मूल्यांकन को लेकर क्या निर्णय लिया गया है। तो दोस्तों इसमें यही बताया गया है कि जो नीरज कुमार यादव के साथ में कुछ सैंतालीस अभ्यर्थी हैं, इन्होंने इन लोगों का जो है ओएमआर सीट जो है जांची नहीं गई है। अर्थात दोस्तों इनकी कापियाँ को जो है चेक नहीं किया गया है कि इनका कितना नंबर है, इनका रिजल्ट ही शो नहीं किया गया है। तो इसके लिए जो है पीएनपी जो है हाई कोर्ट ने आदेश दिया है कि आप तीन सप्ताह के अंदर में आप जो है बताएँ कि आप इनकी कापियों का कोई रिजल्ट दिए हैं या नहीं दिए हैं। तो आगे जो भी लेटेस्ट अपडेट आएगी आप लोगों को बताया जाएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं आप सभी लोगों से अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।